कि अगुए है कि अगुए है कि अगुए है गुद्धिनि नमस्कार हम अपने कारेकरम हो में पैथि विद्ध डॉक्टर जाग्यवेल क्या में आपका एक बार फिर स्वागत करते हैं इस बार इस कारेकरम में हमारा विशे अस्तमा को लेकर है अस्तमा जा दमा एक गंबीर बिमारी है इसके चलते करोडों लोगों का जीवन बहुत कठिन हो जाता है हमारी medical science ने अस्तमा पर काफी काम किया है इस विमारी के सबंद में होमेपैथी की क्या स्थिति है यही आज का विशे है डोक्टर याग्यवल के हमारे साथ हैं उन्होंने अनेक विशेव में गंबीर अध्यन किया है और डिग्रिया प्राप्ट की है इनमें प्रमुक है quantum physics, mathematics, psychology, law, जोतिश and होमेपैथी वे पिछले 20 वर्षों से भी अधिक होमेपैथी के द्वारा लोगों की सेवा कर रहे है आई ये उनके साथ चर्चा को आगे बढ़ाते हैं नमस्कार टॉप्ट साब नमस्कार ग्रॉप्ट जी तो आज बहुत-बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर आपके शो में तो आज जी अगर आपके आगे को सिलसला बढ़ाए ले प्लीज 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 आगे शुरू करें जी सो डॉक्टर यागे वलके क्या आप अस्त्मा के बारे में कुछ बता पाएंगे कि कोई भी अपना इलाज खुद कर सकें गौरव जी जीवन बहुत कॉंप्लिकेटिड है इश्वर की अमूल्यकृति है तो जब भी हम किसी दवाई या दवा सिस्टम के बारे में बात करते हैं तो वह उस जीवन के साथ उसकी सरकम्स्टांसिस को बदलने जैसा होता है आप एलोपैथी सिस्टम देखें होमीपैथ हर एक पनाली में एक बहुत गहन अध्यन और बहुत गहन परामर्श किया जाता है तब उसके बाद दावाई बताई जाती है किसी भी तरह से एक आधे घंटे का एक घंटे का प्रोग्राम सुनकर आप इस आहलत में नहीं पहुंश सकते हैं कि अपने जीवन के साथ कोई खि कि बताएगा कि कि 42 परस्तिती में कि सी 어떻 act정 से दावाई दिनी हैं तो इस कारह कम काव yes यह है भी नहीं हि कि हम आपकी क्लिनिगलामर्श यो होता है उस clinical परामर्श को किसी भी तरह से प Radio करतिशी सानिक हें he या जब किसी अन्य बीमारी के बारे में हम बात करेंगे, उस बीमारी के बारे में होमियों पैसी जो निदान प्रस्थ करती है, यह उन संभावनाओं की और इशारत होता है, यह क्लिनिक में तैह होता है, डॉक्टर अपने इंटरेक्शन से तैह करते हैं, कि उन विशेश परस करते हैं, कि हमारे पास ऐसी ऐसी संभावनाओं उपलब्ध हैं, और जब भी वो किसी एक प्रसिक्षित एक्सपर्ट के पास जाएंगे, तो वो उन बीमारीयों का और उन दवाईयों का नाम लेकर उन से फिर आगे के बारे में पारावज करते हैं, जी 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 बहुत बहु कर रहे हैं, तो बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रेशन पर, सो बैसिकली अस्तमा क्या होता है, इसके कारण क्या होती है, अस्तमा गौरव जी एक लोंग टर्म इंफ्लमेंटरी डिजीज है, आपके एरवेज, जो सांस लेनी के रास्ते हैं, वायू के रास्ते हैं, जिनसे वो आपके लंक्स तक पहुंचती है, जब उन रास्तों में, हवा जाने के रास्तों में, आपके इंफ्लमेशन हो जाता है, जिनको ब्रोंकाल्ट्यूस कहते हैं, तो हमें अस्तमा उस समस्या को कहते हैं, उसमें आप सांस नहीं ले पाते हैं, आपको खासी होती है, आपको सांस के अंदर आवाज आती रहती है और छाती में तनाव रहता है आपकी जो सांस है वह छोटी हो जाती है शोटनेस ऑफ ब्रेत हो जाती है तो यह तीन चार अस्तमा के मुक्ष लक्षन हैं आपको कप होगा वीजिंग होगा टाइटनेस ऑफ चेस्ट होगा और shortness of breath इनको हम अगर सहीं तुरूप से देखें तो इनको हम अस्तमा कहते हैं अस्तमा के होने के हमारे पास बहुत सारे कारण हैं या तो आपको यह हरेडिटरी रूप से हो सकता है या दिमादा पिता को अस्तमा है तो आपको भी यह प्राप्त होता है या जिस environment में आप रह माइन्स के अंदर आप इसको कर सकते हैं या डस्त है इस तरह की परस्थितियों में जब आप देखते हैं तो उन कारणों से हमारे पास अस्तमाट्रिकर हो जाता है कुछ medical conditions होती है यो कि हम अभी काडियक अस्तमा में पढ़ेंगे वो प्योरली अस्तमा नहीं होता लेकिन सा जान से हम उसको काडियक प्रॉब्लम को भी अस्तमा की शणी में गिनते हैं और उसको एक विशेस नाम काडियक अस्तमा के रूप में जानते हैं कुछ physical exercises को बहुत जादा करने से भी आप अस्तमा के शिकार होते देखे गए हैं आज कल जैसे COVID-19 के बाद से आप लोग N95 मास का इस्तमाल कर रहे हैं और बहुत सारे लोग जो सुबह exercise करने के लिए पार्कों में आते हैं वो एक exercise करते हैं और exercise में जितनी oxygen होंके फिर शरीर को चाहिए वो उसको inhale नहीं कर पाते तो ऐसे में उन्हें भी अस्तमा का मैंने अटेक उती हुए देखा है तो जब भी आपके सांस लेने के राज्ते में inflammation होगी तूजन होगा और आपको सांस लेने में समस्या होगी कफिंग होगी वीजिंग होगी उस समय हम उस्तमा कहेंगे या दमा कहेंगे जी जी तो डोप साब अस्तमा कितने तरह का होता है और होमेपैथी में इसको कैसे देखा गया है कि अस्तमा को कि दो तरह का आप मुख्यूरूप से समझ सकते हैं कम सकम इस कारेकम के नुक्ता है नजर से एक ब्रोंकायल अस्तमा होता है जिस में आपके एरवेज चो छोटी छोटी नलियाँ हैं और दोisé तकी एलाऑ्टी हो जाती है जम समय आपको सांस लेने में मुश्किल होती है सांस पूरी तरह दिप नहीं आपाता है आप गहरी सांस लेना चाहते है लेकिन गहरी सांस ले नहीं पाते हैं उस अवस्ता को आप ब्रोंकायल अस्तमा कहते हैं, एक दूसरी वेडिकल कंडिशन होती है, जो की ब्रोंकायी से जुड़ी होई नहीं होती है, आपके लंग्स से जुड़ी होई नहीं होती है, लेकिन वो आपके हाट से जुड़ी होई होती है, और पर्टिकुलर्ली आपके होता है आपका स्र Verf Commission पूरा नहीं होता है रात के समय जब आप सोते हैं वो स्व के समय सपोड़ने में प्रॉंब्लम्स रहती रात को सोटे सोते भह आपको राजाती है लेकिन वह ब्रॉंकायल अस्क नहीं होता जो कि नाम से इन दोनों को कारण के करन है और दूसरी को हम ब्रॉंकायल आस्था कहते हैं होमियोपैथी के बारे में जैसे मैंने पहले भी निवेदन किया था कि होमियोपैथी कभी भी किसी बीमारी को उसके नाम से नहीं पहचानती है बलके उन समस्याओं से पहचानती है जो व्यक्ति मैसूस कररहा हुस्ता है व्यक्ति से हम पूछते हैं कि आप सांस लेने में कैसी problem मैसूस कर रही है तो ओपने लक्षन बताता है उन लक्षाणों के आधार पर हम उसको एक दवाई तजवीज करते हैं और दवाई लेते हैं और उसकी वो समस्याएं दूर हो जाती है लेकिन ये निशित है कि होमियोपैथी में ऐसी संभावनाएं हैं ऐसी मैडिसन्स हैं जो ब्रोंकाल अस्तमा को भी और जो काडियक अस्तम के मुताबिक ब्रोंकाल अस्तमा को कभी भी तरह से टोर नहीं किया जा सकता लेकिन इस बंदिश को होमियोपैथी नहीं मानती होमियोपैथी के मुताबिक ये वाला अस्तमा जोरेबल होता है और आप उस काडियक प्रॉब्लम को एड्रस कर देते हैं जिसके करणा को सांस ल इंट्रेवेंशन हम नहीं करते हैं जैसी की अलोपैथी वाले करते हैं लेकिंट हम इसको अड्रेस करते हैं और मैंने अपने विक्ति का तनुभा में देखा है कि हम दोनों प्रकाज के इसमा को कर पाँ है जी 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 सो अगर शंक्षित में बोला जाए कि होमेपैथी में सर्जिरी का कोई प्रिवाद प्रिवधान नहीं है जो एलोपैथी में करते हैं हाँ इसमें हमारे पास क्योंकि surgical intervention का कोई तरीका नहीं होता surgical intervention आपकी एलोपैथी की ब्रांच है तो हम तो सिर्फ उस वेफ्टी के लक्षन पूछेंगे लक्षन पूछने के बाद हम देखेंगे कि उस तो कहां समझ चाहे ये कि इन दूसरे लक्षनों के साथ जुड़ी हुई है और उस जुड़ाव के आधार पर जो totality of symptoms है उसके आधार पर फिर हमें दवाई तज्वीश करेंगे जी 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 अगला question लेने से पहले थोड़ा तर्श्रों को बताएए आप सब के question लिए जाएंगे हम सारा सारे सब के question थोड़ा अंतराल के बाद लेते हैं तो अगले question पर बढ़ा जाता है तो डॉक्टर साब ब्रॉंकायल अस्तमा को होमरपैथी में कैसे उपचार करते हैं लिए इसकी कोई specific treatment है हाँ ब्रॉंकायल अस्तमा का अर्थ जैसे कि अभी हमने देखा आपके airways में आपके lungs तक जो हवा जाने का oxygen जाने का रास्ता है जब उसमें सूजन आ जाती है वो अपनी पूरी शम्ता के अनुसार oxygen आपके शरीर में नहीं दे पाती है तो हम उस अवस्था को ब्रॉंकायल अस्तमा कहते हैं मैं फिर दर्शकों कुछ बार कहना चाहता हूं कि यहां इन संभावनाओं को समझने का प्रयास करें इनके आधार पर मैं सिर्फ आपको तरीके बता रहा हूं जो संभावनाओं हमारे पास हो सकते हैं कई बार हमें बड़े एक्यूट अस्तमा की समस्या देखने को मिलती है आप कुछ कदम चलने के बाद आए और दोड़ने के बाद आए और आपको अचानक breathlessness तेज होने लगी और आपको लग बड़ा sudden outbreak of asthma हो जाता है तो उस समय हम एकॉनिटम नेपलस का प्यूब करते हैं यह वो अस्तमा है जो सर्दी से होने वाला अस्तमा है तो यह हम इसको ऐसा कह सकते हैं कि हम इसको ब्रहुकाल अस्तमा को भी थोड़े थोड़े चोटे-चोटे-चोटे कुछ रूपों में बा बड़ता है तो वहां पर लोगों को सांस लेने में दिक्कत होने लगती है वो चल पर रही सकते हैं और उनको खांसी और शोटनेस और ब्रैथ और टाइटनेस ऑफ चेस्ट की समझ्चा होने लगती है उस समय सबसे पहली दवाई अचानक एकदम से होने वाला अस्तमा के लि फीलिंग होती है कि आप कमर के बल नहीं लेट पाते हैं आपको भै लगता है कि मोत आने वाली है लेकिन फिर भी दिल नहीं करता आपके जो मेंटल रूब्रिक्स होते हैं वो उस तरह के रहते हैं कि फिर भी आपके दिल नहीं करता कि डक्टर के पास जाए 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 वो क बहुत गहराई पर काम करने वाली है दवाई है इस आर्सिनिकम एल्बं की साहथा से मैंने बहुत सारे अस्थमा के पेशेंट जिनको हरेडिटरी प्राब्लम थी जिने खांदानी समय से ये चला आ रहा था मैंने उनको भी ठीक किया है और यह एक बहुत अनमो रोश्थी है और अस्थमा जो सर्दी से होने वाला अस्थमा है उसका ये एक प्रमुख तरीका है है दूसरा हमारे पास है कि जो सुबह तीन बजे के आज पास होता है जैसे अभी हमने जिक्र किया कि कार्डिय कस्तमा जो होता है वो काडिय कस्तमा आपका सोने के समय आप उसको फेज करते ही तो हमारे पास एक केलियम केमिकल एलिमेंट होता है जिसको हम इंग्लिश में पोटाशियम के दो साल्ट से हमारे पास एक केलियम बाइक्रोमिकम और दूसरा केलियम कर्बोनिकम यह दोनों रात के समय या सुबह के समय जो हमें अस्तमा का अटेक होता है उस अस्तमा के अटेक के लिए ये तूनों दवाईयां बहुत कारगर ही सुबह तीन बजे के आसपास इनका अटेक होता है और कैली बी की पहचानी यह है कि कैली बी में एक टनेशिस बहुत चिपचिपा सा गले से ना निकलने वाला बड़ी मुश्किल से उसको हम खकार के बाहर निकाल पाते है ऐसा म्यूकस गले में रहता है तीन बजे के आसपास इनको दोनों दवाईयों में तीन बजे के आसपास अस्तमा का अटेक आता है सुबह और उसमें पेशेंट लेट के नहीं नहीं रह पाता है वो उल्टा जुख जाता है आगे की तरफ ये इसकी बड़ी पहचान है कैली अंसाल की कि आगे की तरफ वो जुक जाता है बिल्कुल और तब जाकर उसको रिलीफ होता है पूंधा बैठ जाता है मैं शायर अपनी बात कह पा रहा हूं आपसे बिल्कुल जब उल्टा जुक कर बैठ जाएगा और तब उसको खांसी से या अटेक से तब उसको आरा मिलेगा तो वो कैलियम साल्ट की पहचा लेकिन कैलियम साल्ट के लिए जब आप किसी प्रसिक्षित होंगे पास जाएंगे तो वो आपको बताएंगे कि इसको हम बुखार की अवस्था में नहीं देते हैं जब भी आपको इस साल्ट केलियम का लेंगे तो उस समय उसको बुखार के अवस्ता में नहीं लेंगे यह देख लें कि जिस समय वह इसमेटिक अटेक रहा हो उस समय बुखार के अवस्ता ना हो तो उस समय हम कैलियम कार्बोनिकम जो होती है कैलियम कार्बोनिकम में उसको हो जाता है उसको जो दर्द महसूस होता है वो दर्द आम इंसान से जादा महसूस होता है वो दर्द के प्रती ओवर सेंसिटिव हो जाता है ऐसी अवस्ता में हम उसको कैलियम कार्मोनिकम देते हैं लेकिन जब आपको छोटे बिंदूओं के रूप में सिर पर या माथे पर य जब दर्द होने लगता है तब हम उसको केलियम के दो साल थें केलियम बाइक्रोमिकम और केलियम कार्बोनिकम इन दोनों के बीच के बारीक अंतर को केवल एक होमिपैस ही डिसाइफर कर सकते हैं आप तो सिर्फ देखेंगे कि जिस समय सुबह सीन बज़े के आसपास आपको कि आपको उठके बैठना पड़े आगे जुकना पड़े आपको रिलेफ मिले तो उस समय आप इन केलियम साथ को दोनों को देंगे उसके बाद हमारे पास कुछ ऐसा आस्तमा रहता है जो आपके वर्क प्लेस से जोड़ा रहता है कुछ लोग आपने देखा होगा पुराने सम पर बनाने का काम करते हैं या अपरेल मई में आपने देखा होगा जिस समय किसान अपने गहों के फसल काटते हैं तो उस समय वहां पर गहों के भूसे के बहुत चोटे-चोटे कौन उड़ने लगते हैं धूर भरी आंधियां चलती हैं या खानू में काम करने वाले दोग हो जहां इस तरह का एक ट्रिगर आपके पास हो जो आपके अस्तमा को उभार रहा हो उस ट्रिगर वाले अस्तमा से कारे स्थल पे होने वाले अस्तमा से पार पाने के लिए दो बहुत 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 बहुतरी नवाईएं हमारे पास हैं एक काडस एम होती है काडस एम जब आपका वोजित सत्मा और आपके साति वाले अस्तमेर और और उसमें लिवर कंप्लेंट्स होती है जो आपकी डाहिने सें तरह वाली जिबस होती है उन दाहिनी जिबस के अंदर भी उसको दर्द होता है पीछे कैपुल·मा में दर्द होता है जो आपके हाठ की हड़ी है पीछे एक emat Like पर दर्द होता है तो उसके लिए हम कार्डस M का प्रियों करते हैं दूसरी दवाई इसके अंदर हमार बहुत सारे उन्मिपैस इसको as a default medicine पर्योग करते हैं जब भी कहीं आप धूल भरे इस्थान में काम करेंगे, जब भी कहीं आप falling grains वाले इस्थान में काम करेंगे, कहीं सरक बनाने वाले स्थिति में काम करेंगे, उनके आसपास ऐसी परसुति में काम करेंगे जहां बहुत ध जाने पर डबाने उसको बहुत आरहां मिलता है यहां उसको खुशखी रहती है और अंदर उसको लगता है कि जैसे मुझे एंदर से घिकना कर लेना जाही उसके नागं अदर से बिलकुल खुश रहती है तो बच्चों में भी आम तोर से जो लक्षन पाए जाते हैं वहां भी हम नेट्रम आर्सिनिकोसम दवाई का इस्तेमाल करते हैं नेट्रम माने जो आपके हां सोडियम केमिकल एलिमेंट आपका होता है जो हम पिछली बार भी देख रहे थे कि प्रियोडिक टेवल भी कौन- तो वहां पर नेट्रम आर्सिनिकोसम सोडियम आर्सिनिक की जो दवाई है उसको वहां पर इस्तेमाल करते हैं एक विशेश अस्तेमा होता है आपने देखा होगा कुछ लोग होती हैं जिने अगर आप सी फूड खाते ही और कुछ मुश्किलों जे घर जाते हैं सांस नहीं होता है या कई बार होता है कि उनके स्किन पर रैशिज हो जाते हैं दाथ जैसे बन जाते हैं बड़े बड़े और उसमें खुजली होने लगती है तो जब भी हम बरसात में या पानी के आसपास पैदा होने वाली वनस्पतियों को या पानी के अंदर पैदा होने वाले कुछ गुरू बफाव डालती है वाटी है स्वैसंद पार हो सकता है बरीधिंग पार हो सकता है आपके डिजेस्दिव्ससेस्थ क्यू 갑एं रिवर पर हो है जब भी ऐसी समस्या हो बरसाद या भरा हुआ पानी वह आपको समस्यायी प्यदा हुआ so, उस अस्त्मा के लिए हम नेटरं सल्फ पर networking के ili की एक रामबा शुरी हैhenे लेकिनर बताते हैँ कि आप ने ताम स्ट्राइव सब्सक्राइब करेंAL ने कर चाहिए के लिए लेकिन नामियर और जैसे ही बरसाथ आती है, जैसे ही मेरे पास नमी वाले जगों पर मुझे जाना होता है, जैसे ही मेरे सब्सक्राइब काता हूँ, तो मेरे साथ या समधे हैं उस समय हम Нетrum Self का एसने माल करेंगे और नेटरम सलफ एक ऐसी दवाई है, जो बहुत बीमारियों में एक चमतकारी काम कर तो नेटरमसल्फ है कुछ ऐसे घर होते हैं जो बहुत पुरानी जगों पर होते हैं या आपके अंडरगराउंड बेसमेंट्स बनी होती हैं उनमें सीलन और अंदकार पर अंदकार भी होता है नमी और सीलन वाली जगों पर आपने देखा होगा कि इवन दिवाओं पर फकुन जैसी सीजिएं भी आजाती हैं काले काले निशान पढ़ जाते हैं तो उन जगों पर रहने वाले लोगों को भी एस्तमा ट्रिगर होता है और उन जगों पर जब ट्रिगर होता है इसमा तो उसके लिए हमारे पास एक बहुत शांदार दवाई है और आप उस दवाई के बारे में मैं कुछ वह भी बार बठाऊंगा तो आप सुनके मुझकुनाएंगे वो दवाई है ब्लेटा ओरियंटा ऐसा ब्लेटा जो ओरियंट मिलता हो हमारे पास हमी पारिती में दो प्लेटा जो सब्सक्राइब एक लुक्त 6 एक आशकर है केहते हैं कि एक बार किसी व्यक्ति को अस्त्मा था और उसे गल्प्ती से एक ऐसी चाय पिला दी गई जिसमें चाय वाले ने ध्यान नहीं दिया और उसमें कोक्रोच भी उवलकर उस चाय में उस व्यक्ति को चला गया जी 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 उस व्यक्ति ने देखा कि उसका जो अस्त्मा का अटेक पड़ा हुआ था थीक हो गया उस चाय को पीने से जब उसके बारे में और पीछे की तरफ इंडिस्टिगेट किया गया तो देखा गया अरे वो जो चाय पी ती उस चाय में तो बेसिकली हमने एक कोक्रोच क प्पाल के पीजिए तो बलेटा ओर इंतालिस जो होता है वो हिंदुस्तार में पाया जाने वाला कोक्रोच तो ये दवाई उस बलेटा और इंटालिस से बनाए जाती है लेकिन जब अभी हमने बात की थी आर्सेनिकम एल्बम की आर्सेनिकम एक बड़ी रांबान उश्टि पी होती है जब आपके शिंप्टम्स आई से निकम को इंडिकेट कर रहे हैं लेकिन आर्से निकम से उसमें लाब नहीं मिल रहा हूं है झाना जब आप देखेंगे कि उसका स सेट बनाएंगे उसका से त्फित烏 तेयर करेंगे तो आप देखेंगे कि सारे के सारे सिंप्टम्स वो हैं जो आर्सेनिकम अल्बम से ठीक होने चाहिए लेकिन आर्सेनिकम अल्बम देने के बाग्यूद उसका अस्मा ठीक नहीं हो रहा तो ऐसी जगहे पर हम उस समय ब्लेटा ओरियंटालिस को देते हैं और यह देखा गया है क पेशेंट जो अस्मा के हैं वो पेशेंट चमतकार एक धंग से ठेक हुए हैं उन्होंने रिकावर किया है और वो अपनी पूरी तरह जेक्योर होगे तो यह मुख्य दवाईया हैं जो हमें एक ब्रहुकायल अस्मा में प्रयोग करते हैं बस इसमें हमें थोड़ा सा ध्यान देना है अपने कैलियम साल्ट वाले पर जो शुबह 3 बजए का स्पास होता है क्योंकि ये जो कैलियम साल्ट वाले हमारे केसिज होते हैं कि ये कई बार काडिय किस्मा के साथ कंशूज कर जाते हैं तो ऐसा नहीं हो सके इसके लिए एक एक्सपर्ट की जानकारी में सारी की जरूरी होती है उन्हें बताएं और हुमिपेटिक दमाओं का लाग उठाएं देखें यह कितनी चमतकारी कोश्टी है जी बहुत बढ़िया सो जैसे आप भी हमने बात की ब्रॉनकायल अस्तमा की उसकी आपने बहुत विस्तरित जानकरी दी कैसे हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं लेकिन अपने दर्शों को हम एक बर फिर बताते हैं कुछ भी ट्रीटमेंट स्टार्ट करने से पहले अपने होमिपेथ या डॉक्टर से जरूर कंसर्म करें तो बढ़ते हैं अपने अगले प्रेशन के तरफ तो डॉक्ट साब अब कार्डियक अस्तमा को हम होमिपैथी में कैसे ट्रीट करते हैं अभी हमने पहले डिसकस किया कि होमिपैथी में कोई सर्जिरी के कोई प्रवधान नहीं है तो इसके इलावे हमारे पास क्या-क्या उपाई है क्या-क्या मेडिसन है जिसके साथ हम इसकी ट्रीटमेंट कर सकते हैं गोरो जी हमारे पास होमिपैथी में बस एक ही तरीका है कि हम पेशिंट से से बात करते है उसकी टू्टालिटी ओफ देखते हैं टूटालिटी ओफ प्सिम्टमस उसके शारी है उसके मांस उत्रविक मंज्टमस क्या है उसकी मेडिसिन ढूनने के बाद हम उस मेडिसिन को जब उस व्यक्टी को देंगे तो उसको अपनी बीमारी में या उसकी जो भी समस्या हैं उसमें उसको आरा मिलें अब बात आती है हमारे कार्डियक अस्थमा की तो कार्डियक अस्थमा अपने आप में अस्थमा नहीं होता उस सें passages इसमें swell नहीं होते हैं बलके आपके हाट में अगर मैं थोड़ा सा समझा पाऊं कोई चित्राज उपस्तित नहीं हो पाया इसमें जब आप हाट को इसका cross section करेंगे तो इसके जो सबसे अंढर की सतय होती है उस अंढर की सतय को हम endometrium कहते हैं endocardium कहते हैं उसके बाहर की जो बीच की सतय है जो मुटा सा हिस्सा होता है जो वीवार की थिकने सुखी है दिल की उसको सेक के अंदर रहता है जिसमें फईस लिक्विल सा बहरा होता है और इस सारे को जो सबसे बाहर की तरफ देखिण हो परिकाडियम नटीब हो नखी वाद है पुरी तरह से नहीं आपाता है जो oxygen supply हमारे शरी को दी जानी चाहिए वो प्रापर नहीं हो पाती है तो यह कार्डिय के स्थमा का केस बन जाता है एंडो कार्डियम में जब समस्याएं होती है उसके लिए हूमीपैटी में एक दवाई है कैक्टस ग्रेंडीफलोर्स हम कैक्टस ग्रेंडी फ्लोरस को उस समय कॉल करते ही कैक्टस ग्रेंडीफलोरस के केस में आप देखेंगे जितनी आर्ट्री के अंदर बहुत सरा प्लक पाया जाएगा उन में congestion रहेगा और आप बता देते हैं जिसको आप सावान्य भाशा में कहते हैं कि blockage हो जाता है वो blockage रहेगा और जो आपका distribution of blood होता है शरीव में वो uneven हो जाएगा कभी वो ज़्यादा है और कभी वो कम वाला रहेगा तो जब ऐसे स्थितियां होती है उस समयापका हम cactus graniflores को करते हैं उस व्यक्ति को हमेशे बहुत anxiety रहेगी जब भी अकेला होगा वो बहुत चीखेगा उसे fear of death लगा रहेगा और उसके heart में एक सकत पना जाएगा जिसको arterio sclerosis कहते हैं उसकी धमनियां बहुत कठोर हो जाएगी उसको बहुत तेज नब्स धरकेगी violent palpitation होगा और जब वो अपनी left side पर लेटने की कोशिश करेगा तो उसे problems होनी शुरू हो जाएगी तो left side ना लेट पाने का जो पहचान है यह cactus grandicolores की पहचान है यह एक अखेली दवाई है जो low blood pressure को अपनी पहचान के रूपे बताती है पूरी alopathy में मैंने नहीं देखा कि कोई दवाई उसको low blood pressure से बाहर निकाल पाती हूँ लेकिन इसमें बहुत सारे patients को हम daily treat करते हैं जो low blood pressure से परभावित होते हैं तो उनके लिए cactus grandicolores एक राम बान दवाई है और यह आपके cardiac इसमा के उस केस को जो आपके endocardium को परभावित करता है उस केस में यह एक राम बान दवाई है एक दूसरी दवाई हमारे पास होती है जिसे हम digitalist purpura कहते हैं digitalist एक ऐसी दवाई है जो myocardium से related है जो बीच का हिस्ता होता है दिलवाला जो idolirus part होता है तो जब इसमें problem आ जाती है इसमें problem जो आपका ऐसी node होता है वहां पर charge distribution फ्रापर नहीं होता चार्ज transmission फ्रापर नहीं होता आपके pace maker से problem आने लगती है तो यह सारा का साथब ओपोरशन है जिसको हमारे डिजिटलिस अड्रेस करती है तो इससे में आप देखेंगे कि डिजिटलिस के साथ साथ आपके लिवर में भी प्राब्लम होने लगती है आपके चेहरे पिप्टीलिया के लक्षन दिखाई देने लगते हैं जॉंडिस के लक्षन दिखाई देने लगते हैं औरिकुलर फ्लेटर और फिब्रिलेशन हो जाता है यह यह एक ECG में हम उसको देखके पहचान सकते हैं कि वहाँ पर फ्लेटर है या फिब्रिलेशन है जब आप ECG अपना डॉक्टर को दिखाएंगे तो देखके इसको पहचान जाएंगे और बिजिटलिस के पेशन्ट को जब वो चलता है चलने के बाद उसकी सांस फूलने लगती है और उसको लगता है कि यदि वो एक भी कलम चला तो मर जाएगा उसके जीवन पे खत्रा आ जाएगा बिजिटलिस की पैचान यही है कि उसका पेशन्ट चल नहीं पाता हमने कुछ दूसरी प्राब्लम्स के बारे में जेल सेमियम की बात की थी, जेल सेमियम भी काडियक अस्वा को अड्रस करता है, लेकिन जेल सेमियम की पहचान होती है कि उसको लगता है कि यदि वो रुका तो मर जाएगा, वो लगतार चलते रहना चाहता है, डिजिटलिस की प तो वो एक अर्थ का अनर्थ कर पाएगा और लाब होने की अप्रिक्षर को हानी होने की संभाव नहीं होते हैं, जब व्यक्ति थोड़ा सा चले तो उसके सांस पूल जाती है, और वो हुख जाना चाहता है, वो चलना नहीं चाहता है, वो छोटी-छोटी सी बातों को सुनकर एक दम से घवरा जाता है, मेरे पास एक पेशेंट थे, अभी इसमें जने मैंने डिजिटलिस्ट दिया था, उन्हें चार बार ओटी से वापस लाया गया था, और वो ओटी को देखते ही घवरा जाते थे, उनके बीपी रेगुलर हो जाता था, और वो डर के वहां चीखना चिलाना शुरू कर देते थे, और वो रिटार रेखती थे, तो ओटी को देखते ही वो इतना घवरा जाते, तो जब उन्होंने देखा कि वो किसी भी तरह से जो उनकी कंडिशन से ओटी वालों की वो कोई नहीं कर पा रहे हैं, तब उन्हें होम ये पैथी के लिए मेरे पा पास ऐसे तरीके और उनके ऐसे लक्षणों को नोट करने के तरीके रहते हैं, जिसके द्वारा हम इन दवाईयों का बेहतर प्रियों कर सकते हैं, जी बहुत मत पुर्चान करें दिया आपने, बलकि अगर आप कहें तो मुझे कुछ याद आ रही है, जैसे आपका लोबेलि चोटे-चोटे रुब्रिक्स में अंतर के साथ चलते हुए हमारे काडिय कस्तमा को अड्रेस करती हैं, क्यू ब्रैको एक दवाई होती है, जो बहुत रेरली इस्तेमाल की जाती है, तो क्यू ब्रैको है, यह हमारे पास हैं दवाईयां जो यह दम भरती हैं और यह कह सकती है कर सकती हैं कि they can address the cardiac asthma and they can cure it properly if given under a proper guidance by an expert जी जी बहुत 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 जान करें समय हमारे पास बहुत ही कम है तो हम अपने दश्कों को कुछ कुछ प्रेशन ले लेते हैं दश्कों के तो हमारे पास प्रेशन है तो आज की अस्तिमा जो है वो चार पर किसमें प्रेट पाय जाता है अभी हमने जैसे बात की कि बहुत सारे कारण हो सकते हैं एक हरेडिटरी हमारे पार से लक्षन होंसा है कि मात्रा-पिता से अस्वा मिला है तो वो तो हमें बच्पन से ही दिखाई देने लगता है क्योंकि पच्छों के लंक्स बहुत सेंसितिव होते हैं तो दे सम्टाइम्स रियक्ट दॉदा पॉलेंस एंड डस्ट एंड स्मोक तो इनके लिए भी मैंने आपसे बात की कि आप नेटरम सल्फ का प्रियू करते हैं एज डिफार्ट रेमेडिया आप उनको दे सकते हैं लेकिन हम इसमें वही एक सामाने समस्चा पर दुबारा अनुबर करते हैं कि हम इसमें कोई भी क्लास फर्मॉलिशन नहीं कर सकते हैं हम य सरस एक तरीका है सामने बैठा हुआ एकिकले तो हम उसको उसी तरह से रिस्पॉंस करते हैं जी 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 तो आपने डिसकस करी लिया तो अमिजी को उनकांसर तो मिली क्या होगा और संजीब जी जीवन दायनी महत्वपूर जानकारिया महत्वपूर जानकारियां और आने वाले टाइम में और महत्वपूर में डिसकस करेंगे तो सब्सक्राइब के क्वेश्चन आ रहा है जो हमारे एक ऑफ-लाइन दशक ने पूछा है उन्होंने कहा है कि उनको साइनस है तो इस साइनस स्टार्ट ऑफ अस्थमा नहीं साइनस अ स्टार्ट नहीं होता साइनस के हमारे पास यहां पर कुल मिला के आठ पॉइंट सूथी है और उनमें से जब आपका म्यूकस जादा जमने लगता है तो सबस्ता को हम साइनस कहते हैं और जो आपका स्थमा होता है यह आपके लंग से रिलेटेड होता है साइनस आपके नाख से शंबंदी जो यहां सुराक होते हैं, उन से संबंदित की है बीमारी है लेकिन हम इसको अस्थमा और साइनस ना कहते हुए हमारे पास साइनस के लिए भी जैसे अभी मैंने दो तीन दावाईयों का नाम लिया था नेरम दिया था नेरम शलफ का नाम लंग्स वो सारे के सारे के लिए हमारे बड़ा इस्तिमाल किया जाता है और एक रामबा उच दिए है अपने आपके नेटरमसल्फ का प्रियोग कर सकते हैं एक दवाई पुलसा टिला आती है पुलसा टिला के बारे में आप कर सकते हैं कैलियम बाइक्रोमिकम जो मैंने अभी हमारे पास नेजल साइनस के बारे में एक दवाई है तो हम इस दवाईयों के तरीके से और इसका सबसे बेहतर तरीका होता है या तो अपनी पूरे के पूरे लक्षण लिखकर आपको भीज़ दी जाएं और आप यहां मैंट के चल्चा करें या फिर जो हमारे दर्शक मित्र हैं यह कि ही एक्सपर्ट की पर जाकर अपनी पूरी जाने करने बताएं लेकिन साइनस को होम्योपैथी एक पूरी तरह से एडरस कर देती और उसको हमीशा के लिए क्योर भी कर देती जी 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 फाइं बोले जाए दोनों अलग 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 कुछ को गर्मियों में ज्यादा अलर्जी होती है को उनके साइसे लिलेटरेंस घ्रन लगती है तो यह अस्त्मा का एक लक्षन है जा अबी बात की थी इसमें कि कुछ triggers होते हैं, pollen grains हैं, आपके फ्यूम्स हैं, आपके धूल है, भूसा है, यह ऐसे triggers हैं, जो आपके air passage को inflame करते हैं, जैसी air passage आपका inflame होगा, आपको अस्तमा, coughing शुरू हो जाएगी, बीजिन शुरू हो जाएगी, माने उसमें सास लेने में आपको आवाज आनी शुरू हो जाएगी, और आपको shortness of breath आनी शुरू हो जाएगी, यह सारे के सारे triggers हैं, जिनको हम एलोपैथी में allergy कहते हैं, जी जी अच्छा, एक दूसरी महत्कून बात, क्योंकि इनके oppression से मुझे याद आ गई, हमारे पास एक बड़ी महत्कून जानकारी है, कि जिन जिन व्यक्तियों को skin diseases होती हैं, और skin diseases को हम दवाईयों के साहरे, या antibiotics के साहरे, या ऐसे किसी तरीके से तफ्रस करते रहें, इसको बार नहीं निकलने दिते हैं, जी जी अगर आपको eruption होगी, आपको पो stress नहीं कर रहे हैं, और जो बार निकलने वाली skin diseases हैं, उनको suppress कर दे रहे हैं, 80% ऐसे cases में आप धीरे-धीरे अस्थमा डवलप कर लेते हैं, तो हम लोग जो बहुत आराम से क्या करते हैं, skin diseases और skin creams लगा लेते हैं, skin cream से हम किसी भी निकलने वाली समस्या को दूर कर देते हैं दबा देते हैं, suppression कर देते हैं, वो ऐसा ना करें, अपने सही रोग का इलाज कराएं, क्योंकि अगर सही रोग का इलाज नहीं होगा, तो जो चीज आपके निकलना चाहती थी, पर आप उसको निकलने नहीं दे रहे हैं, तो वो अगर skin के रास्ते से नहीं निकलेगी, तो द आज कराएं, तो इस सप्रस ना करें, अभी अच्छा आपी इस एपिसोड का हम लास्ट कॉस्टिन लेते हैं, आज कॉस्टिन बहुत आ रहे हैं, एक प्रेशन है हमारे offline user का, वोगे पूछना जाते हैं, इस ते रहनी रिलेशन बिट्विन माइग्रेन एंड अस्तमा, अस् अच्छ माइग्रेन ओगा अक्रिक Gaur है a side effect of asthma लेकिन्ट्री-ोगी क्यांकि इस राइडिख लेते तू यूर्ऑ तरीलेस पाइनल एकसेस-अब के नर्वस तंतर की बीमारी है इसनों तंतर की बीमारी है और आपके लियान। ऐसा हो सकता है कि अस्थमा से जो आपको तनाव पैदा हुआ हो उससे माइगरेन डवलप हो जाए लेकिन ज्यात परिस्थितियों में या ज्यात स्टडीज के आधार पर माइगरेन और अस्थमा के बीच में ऐसा कोई संबंद जो एक दूसरे को सपोर्ट करते हों एक दूसरे इसे ट्रीट्मेंट करवा रहे हैं यह इन्हेलर लेते हैं जी तो इंग्डर कोस्टीन है हाव तो सर्वाइव एन अस्थमा टैक इफ यू आर कोट विदाउट यूर इन्हेलर जी अभी मैंने निवेदन किया था जो सबसे पहली दवाई हमने कहीती पिछली बार भी आपने समयों तुछा था कि स क्या हम कोई का इसतिमाल होने हैं हम की रूंग में हैं कोई गटित हो जाती आपके सामने आा जाती है और आप सही एलाज کی आँस्था तक पहुंशने का टाइम आपके पास नहीं होता उन्प्रस 티 Lincoln में आप एकॉनिटम नेपलस एकॉनिटम नेपलस इस दवाई को आप इसकंवाल कर सकते हैं इसे हम सामाने भाइशे में एकॉन भी कहते हैं एकॉन का वन एम थोड़े से पानी में डाल कर उसके पांच डॉपस आप ले लीजेगा और आपको इतना परियाप समय दे देगी हार जी यह सिर्फ प्रिवेंशन है उस चीज का जो आपको एक आए घटित होगी तो इसको क्यों मानके ना चलें कि अगर आपने आज वो ले लिया है तो एंजाइन आपको रिलिफ हो गया है या माइगरीन से रिलिफ हो गया है ऐसा ना मानके चलें सिर्फ ही मानके चलें कि इस ने उस अटेक को उस समय, for the time being, it has managed it, but now you have to go to the doctor and tell him everything so that it can be cured. जो काफी टाइम से हमारे साथ जुड़े रहे हैं, उनका एक टोपिक है कि अगले अगर हम कोई एपिसोड फिट्स के उपर किया जाएगे? हाँ, फिट्स के बारे में किया जा सकता है, और हम बिल्कु कोशिश करेंगे कि अगली बार या उससे अगली बार हम इसको अपने नोट कर लेते हैं, और जैसे ही संभावना होगी, हम इस बारे में एक नया एपिसोड अविशे करेंगे. So, वैक्षिन जी आपको आपका उत्तर मिल क्या होगा? हम दोईशे में आने वाले एपिसोड में एक फिट्स के बारे में एपिसोड जुरूर करेंगे. So, अभी हमें समय और इजावद में ही दे रहा, डॉक्ट साब. So, आज एपिसोड क्लोज करते हैं, conclude करते हैं. धन्यवाद आपका. So, यह थे हमारे साथ डॉक्टर याग्यवले का, जो निरंतर हमारे साथ हर एपिसोड में आते हैं, और हम कोई नया नया टोपिक जिसपे हम डिसकस करते हैं. So, आज का एपिसोड जो हमने अस्तमा के उपर किया है. So, आज हमने देखा कि हुम्मेपैथी अस्तमा के मामलों में भी एक सार्थक सहाई के रूप में आपके पास मजूद रहती हैं. जब भी आप ऐसी समस्या से जूज रहे हो, अपने पास स्थित किसी भी एक्सपर्ट के पास आप जा सकते हैं. और जो भी दवाई वे बताएं उसके दवारा अपने अस्तमा पर आप काबू पा सकते हैं. So, इसी के साथ आज का एपिसोड हम कंक्लूड करते हैं. फिर्मिलते हैं आपको, next week with new topic, thank you, take care, bye-bye.